सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली 3.1 का प्रश्न क्रमांक 4 का ये तीसरा क्वेश्चन। तो बहुत अच्छे से हल करना सीखेंगे, बस ध्यान से देखते रहना। सवाल में ये पूछा गया है कि जैसे आपको दो समीकरण दिए गए हैं, एक समीकरण ये दिया गया है और दूसरा समीकरण ये दिया गया है। दोनों के बारे में बताना है कि ये संगत हैं या फिर असंगत हैं। अगर ये संगत हैं तो ग्राफीय विधि से इनके हल ज्ञात करना है। तो कैसे करोगे? देखो, पहला कदम तो आपका ये होगा कि इन दोनों समीकरणों की तुलना आप इस समीकरण से करोगे। ये दो समीकरण दिए गए हैं ना, इन्हें हम व्यापक समीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यापक समीकरण। तो इन दोनों समीकरणों की तुलना अपने व्यापक समीकरण से कर देंगे। इससे क्या फायदा होगा? इससे हमें a1, b1, c1 और a2, b2, c2 के मान मिल जाएंगे। उसके बाद हम इनके अनुपात निकालेंगे और जिस हिसाब से अनुपात आएंगे, अगर इस तरीके से आ गया तो हम कह देंगे संगत है, अगर इस तरीके से आ गया तो कह देंगे संगत है, लेकिन इस तरीके से आ गया तो कहेंगे असंगत है। आइए करते हैं स्टेप बाय स्टेप, तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले हम लिखते हैं दिए गए समीकरण युग्म। तो जो समीकरण युग्म हमें दिए गए हैं हम उनको लिखते हैं। तो पहले नंबर पर दिया गया है दो एक्स धन y minus छः बराबर जीरो और दूसरे नंबर पे दिया गया है चार एक्स माइनस दो वाई माइनस चार बराबर जीरो। अब बताओ, क्या आप बता पाओगे इन्हें समीकरण एक और दो बना सकते हैं कि नहीं बना सकते हैं? आप खुद बताओ। जी बिल्कुल बना सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे व्यापक समीकरण के बराबर में भी जीरो होता है और इनके बराबर में भी इस बार जीरो दिया गया है। तो इस बार हमें व्यवस्थित करने की जरूरत नहीं है, इसको हम समीकरण एक बना सकते हैं और इस वाले को समीकरण दो बना देंगे। ठीक है, अब इन दोनों की तुलना हम अपने व्यापक समीकरण से करेंगे। तो पहले हम भाषा लिखेंगे कि समीकरण एक व दो की तुलना व्यापक समीकरण व्यापक समीकरण व्यापक समीकरण क्या होता है? ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर जीरो, ठीक है, तथा ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर जीरो से करने पर।
तो इस तरीके की आपको भाषा लिखनी है और ये जो भाषा है ये लगभग हर प्रश्न में लिख रहे हैं, हर सवाल में हम लोग कर रहे हैं, तो इसको आप डायरेक्ट याद भी कर सकते हैं, ठीक है, करने पर। चलिए, तो इसमें हम इससे तुलना करने से हमें क्या पता चलता है, हमें ए वन का मान पता चलता है, हमें बी वन का मान पता चलता है और हमें सी वन का मान पता चलता है। इसके साथ साथ हमें ए टू पता चलता है, बी टू पता चलता है और साथ में सी टू पता चलता है। चलिए ए वन बताइए, तो समीकरण एक से मिलेगा हमें ए वन, बी वन और सी वन का मान, और समीकरण दो से हमें मिलेगा ए टू, बी टू और सी टू। कैसे देखो, समीकरण एक में जो x का गुणांक है वो है ए वन, जो y का गुणांक है वो है बी वन और जो अचर पद है वो है सी वन। अब बता दो आप ए वन का मान कितना है, x का गुणांक देखो कितना है दो, तो ए वन का मान कितना हो जाएगा दो। अब बी वन का मान कितना है, तो y का गुणांक देखो कितना है एक, तो बी वन का मान कितना हो जाएगा एक, क्योंकि जब कुछ भी संख्या ना हो तो एक माना जाता है। और सी वन का मान कितना है माइनस छह। क्लियर हो गया ना। अब बताओ ए टू का मान कितना है, तो देखो समीकरण दो में जो x का गुणांक होगा वो होगा ए टू जो कि है चार, बी टू कितना है माइनस दो, इस बार माइनस चिन्ह है तो माइनस चिन्ह लिखना पड़ेगा, प्लस नहीं लिखते लेकिन माइनस लिख लेते हैं क्योंकि प्लस तो माना ही जाता है वैसे भी। और जो सी टू है वो है माइनस चार, तो यहां पे आ जाएगा माइनस चार। क्लियर हुआ ना। अब हम ए वन बटे ए टू निकाल लेंगे, फिर बी वन बटे बी टू निकालेंगे, अगर ये दोनों बराबर हैं तो फिर आगे सी वन बटे सी टू निकालेंगे। शुरुआत करें, बिल्कुल सबसे पहले हम निकालेंगे ए वन बटे ए टू, तो ए वन बटे ए टू निकाला तो ए वन का मान कितना है दो, तो दो लिखा, फिर ये बटे लगा है तो बटे लगा दिया, और ए टू का मान कितना है चार, चार लिख दिया। तो दो एकम दो और दो दूनी चार, तो एक बटे दो आएगा, दो बार में कटा एक बटे दो। अब हम निकालेंगे बी वन बटे बी टू, तो यहाँ पे बी वन रख दिया, बटे में क्या कर दिया बी टू बराबर। तो देखो बी वन का मान कितना है एक और बी टू का मान कितना है माइनस का दो, तो इसको माइनस को ऊपर पहुंचा दो तो माइनस एक बटे दो हम लिख सकते हैं फाइनली इसको। क्या ये दोनों बराबर हैं? आंसर है नहीं, एक माइनस का है तो एक प्लस का है। तो लिखेंगे कि यहां एक बटे दो बराबर नहीं है माइनस के एक बटे दो के, इसका मतलब है कि ये दोनों भी बराबर नहीं है, तो सी वन बटे सी टू निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ी। तो इसलिए ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, ये हमने लिख दिया।
ये देखिए, और ये इससे हमें पता चलता है कि अगर इस तरीके की शर्त आ जाती है कि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू तो संगत होता है। मैंने आपको बताया, ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, याद भी कर सकते हो आप, अलग से लिख लो। और क्यों होती है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, रीजन भी जरूरी है। देखो रीजन बता देता हूँ क्यों होता है, क्योंकि जब ए वन बटे ए टू बराबर नहीं होता है बी वन बटे बी टू तो ग्राफ ऐसा मिलता है, पहले समीकरण की रेखा ऐसे जाएगी, दूसरे समीकरण की रेखा ऐसे जाएगी, तो केवल वो केवल और केवल एक ही बिंदु पर मिल सकता है। तो इसका केवल एक हल होता है, दूसरा हल नहीं होता, इसलिए अद्वितीय हल यानी दूसरा नहीं, एक ही हल है। और संगत रेखाएं, संगत तो हम जब बोल देते हैं जब एक बार भी दोनों रेखाएं आपस में मिल रही हो, तो यहां पे तो मिल रही है ना, तो संगत है। तो ये रीजन भी मैंने बता दिया। तो लिखेंगे कि अतः दिए गए समीकरण युग्म संगत होंगे, तो इस तरीके से लिख देंगे। और जब संगत है तो सवाल कह रहा है कि ग्राफ खींच के बताओ, तो फिर लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे नेक्स्ट पेज पे ग्राफ के लिए। तो हमने हेडिंग डाल दी ग्राफ के लिए। अब ग्राफ के लिए हमें दोनों समीकरणों के ग्राफ खींचने हैं। तो देखो दोनों समीकरण हमारे ये थे, तो हम सबसे पहले पहला समीकरण लेंगे और इसकी तालिका बनाएंगे, फिर हम दूसरा समीकरण लेंगे और इसकी भी तालिका बनाएंगे, फिर दोनों के ग्राफ खींच देंगे। तो चलिए लिखते हैं समीकरण एक से। अब हम समीकरण एक को लिख लेते हैं। तो हमने इस तरीके से लिख लिया, इसको हमने बना दिया कि यह है अपना समीकरण एक। अब इसमें हम x का मान मन से रखेंगे जिससे y का मान मिलेगा। तो सबसे पहले हम x बराबर जीरो ही रख देते हैं। तो लिखेंगे कि x बराबर जीरो रखने पर, ठीक है, तो चलो रख देते हैं। तो दो लिखा तो दो, x की जगह पे हमने जीरो रख दिया और प्लस वाई माइनस छः, तो प्लस वाई माइनस छः और बराबर कितना हो गया जीरो। अब देखो दो का गुणा होगा जीरो में तो कितना आएगा दो शून्यम शून्य, और प्लस कितना आ जाएगा बाई और माइनस कितना आ जाएगा छः और बराबर कितना आ जाएगा जीरो। इसके बाद जो माइनस का छः है इसका इस तरह पक्षांतर कर लेंगे तो बाई बराबर हो जाएगा प्लस का छः, ठीक है। तो अब देखो बाई का मान कितना मिला छः, तो हम तालिका बना लेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये तीन खंड वाली तालिका बना लेंगे, ये देखिए इस तरीके से तालिका बना ली। अब यहाँ x और y लिखेंगे, x का मान कितना है जीरो, तो x का मान जीरो रख के y का मान कितना मिला है छः। अब हम सोचेंगे कि x की जगह पे अब हम क्या रख दें, तो जैसे हमने x की जगह पे अगर दो रख दिया तो दो दूनी चार हो जाएगा, तो y का मान और कम हो जाएगा, ठीक है। तो हमने x की जगह पे अब डायरेक्ट दो रख दिया, x बराबर दो रखने पर, ठीक है। आप अपने हिसाब से मान रख सकते हो, जरूरी नहीं है कि आप मेरे ही मान रखो, आप यहाँ पे एक रख सकते हो, है ना, तो जो आपका मन करे, ठीक है। x बराबर दो रखने पर तो दो लिखा है तो दो, लेकिन x की जगह पे हम दो रखेंगे, ठीक है, बाकी पूरा समीकरण ज्यों का त्यों, क्योंकि और कहीं x लिखा ही नहीं है, तो माइन प्लस वाई माइनस छः बराबर जीरो। क्लियर। अब देखो दो दूनी चार, प्लस का कितना बाई और माइनस कितना छः और बराबर कितना जीरो। अब देखो छः में से चार घटा दो तो बाई, क्योंकि माइनस का छः है और प्लस का चार है, तो बड़ी संख्या में से छोटी संख्या हमेशा घटती है, चिन्ह बड़ी संख्या का रह जाता है। तो छः में से चार गए तो बचे दो, लेकिन चिन्ह बड़ी संख्या का यानी माइनस का दो रह जाएगा, बराबर जीरो। दो का कर लो पक्षांतर, तो y बराबर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा प्लस का। इस तरीके से y बराबर दो प्राप्त हुआ। कितना रखने से, दो प्राप्त, दो रखने से, तो x बराबर दो रखने से y बराबर दो प्राप्त हो जाता है। तो ये देखो ये समीकरण एक की तालिका बनी है। अब इससे ग्राफ खींचना आसान हो जाएगा। अब हम जो हमारा जो समीकरण दो है, आप देखिए इसमें जो समीकरण दो है इसका भी हम ग्राफ खींच लेंगे। तो चलिए हम लिखेंगे समीकरण दो से, इसकी तालिका तो बनानी पड़ेगी पहले, तो हमने हेडिंग डाल दी समीकरण दो से, तो लिख दिया हमने अब समीकरण दो से। अब समीकरण दो क्या है अपना, चार एक्स माइनस दो वाई माइनस चार बराबर जीरो। ये देखिए ये था अपना समीकरण दो, ठीक है, इसको अपन ने समीकरण दो बना दिया। अब देखो इसमें बहुत ध्यान से समझना, x का मान रखेंगे क्या जीरो, तो y का मान मिल जाएगा, ठीक है। तो x का मान हम जीरो ही रख देते हैं पहले, काफी आसान हो जाता है x बराबर जीरो रखने पर। देखो क्या होगा, जहां जहां x है वहां वहां जीरो रख दो, तो चार लिखा है तो चार, x की जगह पे आपको जीरो रख देना है, ठीक है। फिर माइनस दो वाई और माइनस चार और बराबर कितना जीरो। अब देखो चार शून्यम शून्य और माइनस कितना दो वाई और माइनस कितना चार और बराबर कितना जीरो। अब जीरो का कोई मतलब नहीं है तो बचेगा क्या, माइनस दो वाई माइनस चार बराबर जीरो, ठीक है। माइनस का चार इस तरफ लेके जाओ तो प्लस का हो जाएगा, तो माइनस दो वाई बराबर प्लस का चार। ये देखो गुणा में माइनस दो वाई है ना, इसका गुणा वाली संख्या बटे में आ जाएगी तो वाई बराबर हो जाएगा चार बटे माइनस दो, तो दो दूनी चार, तो वाई बराबर कितना आ जाएगा माइनस का दो, ठीक है, ये आ गया। यानी कि जीरो रखने से आया माइनस का दो। तो यहाँ पे टेबल बना लेते हैं, ये देखो बना लिया, इस तरीके से बना लोगे। x का मान यहाँ रखेंगे, y का मान यहाँ रखेंगे, तो x का मान कितना है जीरो, तो y का मान कितना मिला है माइनस दो, यहाँ पर रख दिया, ठीक है। अब बहुत ही ध्यान से समझते जाना। अब हम सोचेंगे कि x का मान क्या रखें, तो अगर हम x का मान एक रख दें तो चार प्लस का और माइनस का कट जाएगा, तो y का मान जीरो मिल जाएगा, ठीक है। कितना रखने, x का मान एक, ठीक है, तो रख देते हैं। तो x बराबर एक रखने पर रखने पर, चलिए रख देते हैं। तो चार और x की जगह पे एक, तो चार x की जगह पे एक रख दिया, माइनस दो वाई माइनस चार बराबर जीरो, माइनस दो वाई माइनस चार बराबर जीरो, ठीक है। तो चार एकम चार माइनस दो वाई और माइनस चार बराबर जीरो, चार से चार कट गया प्लस माइनस का, तो माइनस दो वाई बराबर क्या बचा, केवल जीरो। तो गुणा वाली संख्या कहाँ आ जाएगी, बटे में, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, जीरो बटे माइनस दो। ये भी जीरो के बटे कुछ भी संख्या हो तो वो जीरो ही आएगा, तो जो वाई की वैल्यू है वो जीरो आ जाएगी। एक रखने से कितना आया है, जीरो, तो एक रखने से आया जीरो। अब आपको क्या करना है, एक तालिका ये है और एक तालिका ये है, दोनों तालिकाओं से आपको एक ग्राफ बनाना है। क्या बनाना है, ग्राफ। तो ये देखिए ये ग्राफ है, इसमें मैंने नंबर भी डाल दिए हैं। देखो ये एक्स अक्ष है मान लीजिए, तो ये एक दो तीन चार, इस तरफ माइनस का कर दिया, ऊपर प्लस का और नीचे माइनस का, ये बाई अक्ष है, ठीक है। तो अब हमारी जो पहली तालिका है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये है हमारी पहली तालिका, पहले समीकरण की तालिका है, तो इससे बना लेते हैं एक लाइन। x का मान कितना है, जीरो, तो सबका जीरो यहाँ रहता है। मैं रेड पेन ले लेता हूँ, चलो ये ले लिया। x का मान कितना है, जीरो, सबका जीरो यहाँ रहता है। y का कितना है, छः, वो भी धन वाला, तो ऊपर मिलेगा छः, तो ये है। तो जीरो और छः में किसे डार्क करें, जीरो को कि छः को? मैंने बताया कि जीरो को कभी डार्क नहीं करते, संख्या को डार्क करेंगे। तो ये बन गया बिंदु। जीरो और छः का बिंदु ये है, आप लिख भी सकते हो कि जीरो और छः का बिंदु ये है, जिसमें जीरो और छः निर्देशांक हो जाएंगे इसके। क्लियर है ना। अब देखो x का दो और y का दो, x का दो और y का दो, x का दो कहाँ मिलेगा, ये देखो धन का दो, और y का दो कहाँ मिलेगा, वो भी धन का, ये रहा। तो यहां से इसको बढ़ाएंगे, यहां से इसको बढ़ाएंगे स्केल रख के। वैसे स्केल रखने की जरूरत नहीं है। x का दो ये बढ़ा रहे हैं और y का दो ये बढ़ा दे रहे हैं, यहां मिलेगा। तो ये है x का दो और y का दो। अब इन दोनों को मिला देते हैं, तो स्केल रखेंगे, ये देखो स्केल रख दिया, अब मिला देते हैं, ये मिला दिया। तो ये हो गया अपना P और ये तीर का चिन्ह बना के यहां कर दिया Q। Clear. अब समीकरण दो की तालिका देख लेते हैं। यह है समीकरण दो की तालिका। X का जीरो y का ऋण दो, x का जीरो सबका जीरो यहाँ, y का माइनस दो यहाँ रहेगा, तो यहाँ बिंदु डार्क होगा। तो ये जो बिंदु है ये क्या है, x का जीरो y का माइनस दो, ये बिंदु, ठीक है। इसके बाद x का एक और y का जीरो, x का एक ये है और y का जीरो ये सबका जीरो, तो एक पे डार्क होगा, तो एक पे डार्क कर दिया। अब इन दोनों को मिलाती हुई एक लाइन खींचेंगे।
तो चलो इन दोनों को मिलाती हुई एक लाइन खींच देते हैं। देखो ये इससे अपने आप कट हो रही है, हो रही ना, हम तो इन दोनों को मिला रहे हैं लेकिन ये अपने आप टच हो रही, तो ये मतलब हल होगा दोनों का, ठीक है, तभी तो टच हो रही उससे। देखो हमने तो इन दोनों बिंदुओं को मिलाया और इस तरीके से कर दिया। तो देखो ये दोनों रेखाएं कहाँ टच हुई हैं, दो दो पे, तो इसका हल क्या हो गया, दो दो। इस तरीके से हम ग्राफ से भी निकाल सकते हैं। ये हो गया आर और ये हो गया एस, और ये जो है दो दो पे कैंसिल हुआ है, मतलब प्रतिच्छेदी बिंदु है दो दो और दो, ठीक है। तो लिखेंगे हम आगे, ग्राफ बनाओगे, ग्राफ के बाद आप लिखोगे ग्राफ के नीचे भाषा क्या लिखोगे कि, तो ग्राफ के नीचे हम लिखेंगे कि अतः दोनों समीकरणों के ग्राफ बिंदु दो दो पर प्रतिच्छेद करते हैं, इसलिए दिए गए रैखिक समीकरण, दिए गए रैखिक समीकरणों के युग्म या युग्मों का हल दो दो है। अतः x बराबर दो और y बराबर दो, ठीक है, यही आपका आंसर आ जाएगा। अब आपको नोट करना है एक एक करके, तो यहां से आप लिख सकते हैं, ठीक है, यहां से आपको लिखना है, इसके बाद यहां पे, इसके बाद यहां, फिर यहां पे, इसके बाद यहां और अंत में यहां पे। और ये वाली जो भाषा है ये नहीं लिखनी है, ये मैंने पहले लिखी थी, उसको मैंने काट दिया था, ये लिखनी है, ठीक है। और ये रहा ग्राफ, ठीक है, ये रहा ग्राफ। ग्राफ बना लेना, वैसे आप पे अब सवाल बन जाएगा। I hope कि आप अच्छे से कर लें इस सवाल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। प्लेलिस्ट अगर आपको क्रम से पढ़ना है तो प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर यहाँ पे एंड स्क्रीन में दिख रही होगी तो वहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। Thank you.